हेलो बच्चों, वेलकम बैक। तो आप लोग ये वाला थंबनेल देख के इस वीडियो पे आए हो, राइट? किसी नंबर को अगर zero से divide करें तो undefined क्यों होता है? कई बच्चों को तो पता ही नहीं होगा भाई undefined क्या होता है और ये क्यों आता है। तो चलिए इसी को समझते हैं पहले। अगर आपको मैं ये क्वेश्चन दूं 10 डिवाइड बाय 5, तो आप कहोगे सर इतना इजी क्वेश्चन, छोटे बच्चे हैं क्या हम लोग? 10 डिवाइड बाय 5 2 होता है, राइट? सबको पता है। फिर 10 डिवाइड बाय 2, अरे फिर से इजी क्वेश्चन दे दिया, 10 डिवाइड बाय 2 5 होता है। हम्म, फिर 10 divide by 0, oh my god, 10 divide by 0, ये तो पता नहीं, इसका आंसर क्या आएगा? फिर आप किसी से पूछोगे, आपके टीचर से, या फिर आपके किसी बुक में से देखोगे और लिख दोगे not defined या फिर undefined. बट आपको पता है क्या कि ये कैसे आया, undefined क्यों लिखते हैं इसको, है ना? इसी को हम लोग इस वीडियो में समझेंगे। तो सबसे पहले देखते हैं ये जो division होता है ना, वो division होता आखिर क्या है, क्या होता है division? ये जो 2 आता है तो आप लोग इसको पहले विजुअलाइज करो। देखो 10 डिवाइड बाय 5 अगर करते हैं हम लोग, इसका मतलब हम लोग बार बार 5 से सब्ट्रैक्ट करेंगे, ठीक है, रिपीटेड सब्ट्रैक्शन होता है। ओके, तो हर बार आप 5 से सब्ट्रैक्ट करोगे। ये जो है ना आपका स्टार्टिंग वाला पॉइंट, 10 माइनस 5 अगर करेंगे तो क्या बचेगा? 5 बचेगा। फिर इसी 5 को आप यहाँ पे यूज करोगे, फिर से इसी 5 में से 5 निकालोगे, क्या आंसर आएगा? 0। सो अगर 0 आंसर आया मतलब स्टॉप हो जाओ। आपका आंसर अगर 0 आ गया स्टॉप हो जाओ। तो आपने कितने स्टेप्स में 0 आंसर लाया? ये फर्स्ट स्टेप और ये सेकंड स्टेप, इसीलिए आपका आंसर यहाँ पे 2 आ रहा है। ओके, मतलब अगर आप किसी नंबर को किसी भी नंबर से divide करते हो तो जिस नंबर से आप divide कर रहे हो ना, यहाँ पे आप 5 से divide कर रहे हो, तो बार बार आप 5 से सब्ट्रैक्ट करोगे। कब तक करोगे? जब तक आपको 0 ना मिल जाए तब तक। ओके, I hope आपको इतना समझ में आ गया। अब देखो 10 डिवाइड बाय 2 मतलब आप बार बार 2 से सब्ट्रैक्ट करोगे, आप बार बार 2 सब्ट्रैक्ट करोगे। चलो देखते हैं यहाँ पे 10 माइनस 2 8, फिर ये जो 8 है वो यूज करेंगे, 8 माइनस 2 6, फिर ये 6 यूज करेंगे, 6 माइनस 2 4, फिर ये 4 यूज करेंगे, 4 माइनस 2 2, और ये जो 2 है वो यहाँ पे माइनस 2, क्या आंसर आया? 0। तो आपको कितने स्टेप्स में आंसर 0 मिला? ये first step, second step, third step, fourth step और फिफ्थ स्टेप, राइट? तो पांचवें स्टेप में आपको आंसर 0 मिल गया, इसीलिए यहां पे आप क्या लिखोगे? 5 लिखोगे। I think अभी तक तो सबको समझ में आ रहा है। अब देखो आगे, अब यहाँ पे जो है divide by zero, जैसे आप लोगों ने यहाँ पे divide by two था ना, तो बार बार आपने टू से सब्ट्रैक्ट किया था, टू से सब्ट्रैक्ट किया था बार बार, और आपका आंसर जो है वो कम होता जा रहा था, और लास्ट में आपका आंसर क्या आ गया, zero आ गया। बट यहाँ पे जब आप zero से divide करोगे, मतलब क्या इसका कि आपको बार बार zero से सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा। टेन माइनस zero टेन, फिर से वापस zero से सब्ट्रैक्ट करो, टेन माइनस zero टेन। तो आप चाहे कितनी बार भी zero से सब्ट्रैक्ट करते जाओ, कभी भी आपका आंसर जो है ना यहाँ पे zero नहीं आएगा, यहाँ पे हमेशा क्या आएगा, टेन आएगा। तो आप चाहे कितनी बार भी इसको करते जाओ करते जाओ करते जाओ, कभी भी खत्म नहीं होगा ये। Alright, ten minus zero equal to ten, यही आंसर आने वाला है हमेशा। ओके, इसीलिए यहाँ पे होता है not defined या फिर undefined. Not defined लिखो या लिखो undefined, मतलब ये कभी खत्म नहीं होगा, इसका जो आंसर है वो कुछ भी नहीं हो सकता। तो I hope बच्चों अब आपको समझ में आ गया है ना कि किसी भी नंबर को अगर zero से divide करते हैं तो आंसर क्यों undefined होता है, क्यों undefined होता है। अगर मैं यहां पे लिखूं 130 divide by zero तो क्या आंसर आएगा? अगर divide by zero करते हैं तो फिर यहां पे फिर से आप वही करोगे, 130 माइनस zero, क्या आंसर आया 130। फिर से 130 माइनस zero, क्या आंसर आया 130। इस तरह से आप चाहे कितनी बार भी करो zero से सब्ट्रैक्शन, आंसर आपका हमेशा 130 ही आएगा। करते जाओ करते जाओ करते जाओ। That is why it is undefined. So what is division? Division क्या है यह आपको समझ में होना चाहिए। Division क्या है? Division is nothing but repeated subtraction. Repeated subtraction किसको हम लोग बार बार सब्ट्रैक्ट करते हैं? जो भी आपने नंबर लिया है, सपोज आपने नंबर लिया है 35, अब 35 divide by 7 कर रहे हो तो बार बार आप क्या सब्ट्रैक्ट करोगे? 7 सब्ट्रैक्ट करोगे बार बार। ओके ओके बच्चों, तो इसी के साथ ये वीडियो फिनिश होता है। I hope आपको ये समझ में आया होगा। Thank you so much. मिलते हैं ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो में। Bye bye, take care.